रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद याहिया है। मेरा ये सवाल है कि cartoon dekhna jaiz hai या फिर हराम है?
एक छोटा सा बच्चा है यहिया नाम का, और ये बच्चा सवाल कर रहा है कि cartoon dekhna jaiz hai या हराम है। Cartoon, बच्चों का जो cartoon आता है यूट्यूब पर बच्चे देखते हैं, तो वो देखना जायज़ है या हराम है। तो सबसे पहले ये बात वाज़ेह कर दी जाए कि cartoon दो तरह के होते हैं। उसमें कुछ बच्चों के लिए cartoon होते हैं, बच्चों के लिए, और ख़ास उसमें बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए, जैसे अब्दुल बारी नाम का कोई cartoon आता है। तो अगर ऐसे cartoon हों जो ख़ास बच्चों के लिए हों, चाहे लड़की हो चाहे लड़का, उसके लिए हों, और उसमें कोई खिलाफ शर तालीम ना हो, यानी जो बात उसमें बताई गई है वो शरीयत के मुताबिक हो, कोई शरीयत की बात बताई गई है, दुआ सिखाई गई है, कोई तालीम दी गई, कोई अदब सिखाया गया है, तो ऐसे अगर cartoon हो तो बच्चे देख सकते हैं। लेकिन एक दूसरे cartoon आते हैं फालतू किस्म के, जिसका मतलब तालीम और तरबियत से कोई लेना देना नहीं होता, तो वो बच्चों के लिए जायज़ नहीं है। ये बात सिर्फ हम बच्चों की हद तक कह रहे हैं, याद रखें। जो cartoon कुछ ऐसे होते हैं जो बच्चे गैर बच्चे मतलब बड़ों के लिए भी हो सकते हैं, या जिसका ताल्लुक बच्चों की तरबियत से नहीं होता, तो ऐसे cartoon के जवाज़ की हमारे पास कोई गुंजाइश नहीं, कोई दलील मेरे इल्म की हद तक नहीं। लेकिन जहाँ तक बच्चों की बात है तो बच्चों के लिए और भी ऐसे cartoon जो उनकी तालीम व तरबियत या उनके खेल कूद के लिए हों, यानी उनकी तफरीह के लिए हों, या उनकी तालीम के लिए हों, उनकी तरबियत के लिए हो, तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है। अब मसला है कि इसकी दलील क्या है, यानी बच्चों के लिए cartoon की इजाज़त है, इसकी क्या दलील है। तो मेरी जो कुछ समझ में आ रहा है, मैं अपनी समझ के मुताबिक आपके सामने बात पेश कर रहा हूँ कि देखिए, सही बुखारी की एक हदीस है, हदीस नंबर 6130। इसमें अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती हैं, क़ालत अन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा क़ालत, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती हैं कि कुंतु अलअब बिल बनात इन द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गुड़ियों से खेला करती थी। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह के पास गुड़िया थी, गुड़िया वो भी एक तरह की तस्वीर है, और उन गुड़ियों के साथ मैं अल्लाह के नबी के पास आपके साथ आपके मौजूदगी में खेला करती थी। वकानिली सवाहिबु यलअबना मई, और मेरी कुछ सहेलियां होती थी वो भी मेरे साथ खेलती थी। तो अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और आपकी सहेलियां ये सब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खेला करती थी। तो इसमें इस बात की दलील है कि बच्चे जो है वो खिलौना खेल सकते हैं, तो cartoon जो है वो भी इसी की एक बदली हुई शक्ल है, इसलिए इसमें कोई हरज की बात नहीं। यहाँ ये वाज़ेह कर दूँ कि जो शारहीन ने इन हदीसों पर बहस की है उस पर हमारी नज़र है। किसी के जहन में बात आ सकती है कि कुछ उलमा ने ये कहा है कि यहाँ बनात गुड़ियों से मुराद ऐसी गुड़िया है जिसका सर ना हो या जिसमें वाज़ेह निशानात ना हो, तो ये सब लोगों की क़यास आ रही हैं। जब उस पर बनात का इतलाक़ हुआ है तो ज़ाहिरी माना यह है कि वो एक मतलब एक छोटी बच्ची की कॉपी है, यानी इंसानी शक्ल की कॉपी की गई तभी उसे बनात कहा गया। लेकिन ये कि उसका चेहरा ऐसा होगा वैसा होगा तो ये सब कयास आ रही हैं, इसकी कोई दलील नहीं है। जो उस दौर की जो कारीगरी थी, आप देखें जो बुत वगैरह बनाते थे, जो तस्वीर वगैरह बनाते थे, अल्लाह के नबी ने क्यों मना किया? क्योंकि पूरी तरह से वो कॉपी करने की कोशिश करते थे, तभी तो मना किया। वरना आप ये कहें कि उस वक्त जो तस्वीरें बनती थी उसमें चेहरे की शक्ल नहीं होती थी, ये नहीं होती थी, तो फिर तस्वीर से मना करने की कोई ज़रूरत नहीं थी उस दौर में, इस तरह की ताकीद करने की ज़रूरत नहीं थी, जबकि ख़ास तौर से उस दौर के लोगों को मुखातब करते हुए इसे मना किया गया। तो बहरहाल हदीस में जो ज़ाहिर मफ़हूम निकलता हुआ ये कि बाकायदा गुड़ियों से खेला करती थी, गुड़िया जो इंसानी शक्ल की कॉपी होती थी। अब रहा मसला ये कि इस हदीस में तो ये जिक्र है कि वो अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा खेलती थी, तो अम्मा आयशा तो लड़की हैं, तो कुछ लोगों का कहना यह है कि ये सिर्फ लड़कियां खेल सकती हैं। ये भी एक राय है कुछ उलमा की कि लड़कियों के लिए गुंजाइश है कि वो गुड़ियाँ खिलौना खेल सकती हैं, क्योंकि आगे चलकर आ, उनको बड़ी होकर एक घर संभालना है, एक फैमिली संभालना है, उनको खाना बनाना ऐसा करना है, तो बचपन ही से गुड़ियों से खेलेंगी तो उनको एक खेलने का शौक़ पैदा होगा, ये कुछ लोगों ने कहा। लेकिन जो इस सिलसिले की सारी अहादीस हैं वो इस तशरीह का साथ नहीं देती हैं। चुनांचे सुनन अबी दाऊद की रवायत है, हदीस नंबर चार हज़ार नौ सौ बत्तीस, उसमें क्या है, ये रवायत भी अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ही से है। वो फरमाती हैं कि क़दीमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन ग़ज़वत तबूक औ खैबरा, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक या खैबर से वापस आए। वफ़ी सहवतिहा सित्रुन, आप सल्लल्लाहु का जो हुजरा था, घर था, घर के एक तरफ खिड़की थी, और फ़हब्बत रीहुन, तो खिड़की के पास पर्दा लटका हुआ था, हवा चली, पर्दा हटा, तो क्या हुआ, कहती हैं फ़कशफ़त नाहियत सित्री अम बनातिन लि आयशा, तो जब हवाएं चली और जो पर्दा लगा था खिड़की पर, वो पर्दा जब उड़ा तो उसी खिड़की पर अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के खिलौने रखे हुए थे, गुड़िया रखी हुई थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र पड़ी कि यहाँ गुड़िया रखी हुई है। तो फ़क़ाला मा हादा या आयशा, तो अल्लाह के नबी ने पूछा कि आयशा ये क्या चीज़ें रखी हुई हैं? क़ालत बनाती, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ने कहा ये मेरी गुड़िया हैं। वरआ बैनहुन्न फ़रसन लहू जनाहानी मिन रिक़ाब, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह देखा कि उन गुड़ियों के बीच में एक घोड़ा है, घोड़ा, गुड़िया रखी हुई है और बीच में एक घोड़ा रखा हुआ है और उस घोड़े के दो पर बनाए हुए हैं, कपड़े के पर बनाए हुए हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फ़क़ाला कि मा हादा अल्लज़ी अरा वस्तहुन्ना, अल्लाह के नबी ने जब उस घोड़े को देखा तो कहा ये बीच में गुड़ियों के बीच में ये घोड़ा, मतलब ये क्या चीज़ है? कालत फरस। अम्मा आयशा रज़ी ने कहा ये घोड़ा है, यानी कुछ गुड़िया थी बीच में घोड़ा रखा हुआ था, तो अम्मा आयशा ने कहा ये घोड़ा है। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि वमा हाज़ा अल्लज़ी अलैहि, तो उसको जो पर बनाया हुआ था ना, तो कहा ये ये क्या बना हुआ है इस पे? कालत जनाहान, कहा इसके दो पर हैं घोड़े के। काल अल्लाह के नबी ने कहा फरसुन लहा जनाहान, घोड़े के कहाँ पर होते हैं? तो परिंदों के होते हैं, घोड़े के कहाँ से पर होते हैं? कालत अम्मा आयशा ने कहा अमा समीता, आपको पता नहीं है, अन्न सुलेमान खैलन, कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक घोड़ा ऐसा था, लहा अजनिहतुन, उसके पर थे। आगे है कालत अम्मा आयशा कहती फ़ज़हिका, अल्लाह के नबी मुस्कुरा पड़े, हंसने लगे, हत्ता रअयतु नवाजिज़, यहाँ तक कि आसम के दांत दिखे। ये सुनन अबी दाऊद की हदीस नंबर चार हज़ार नौ सौ बत्तीस सही हदीस है। इस हदीस में क्या है? इस हदीस में कि अम्मा आयशा रज़ी जो गुड़िया खेल रही थी, बीच में घोड़ा रखा हुआ था। ये जो घोड़ा है, ये घोड़ा का लड़कियों के साथ कोई तखस्सुस नहीं है कि लड़कियां सिर्फ खेलती हैं, घोड़ा लड़के भी खेलते हैं। तो जिन उलमा ने यह कहा है कि वो गुड़िया खेलती थी ताकि बड़ी होकर बच्चियों की परवरिश का उनको सलीका मिले, तो भाई घोड़ा कौन सी परवरिश करेगा? घोड़ा खेलने से क्या मिलने वाला है एक बच्ची को? तो घोड़ा यानी गुड़ियों के बीच में घोड़े की मौजूदगी इस बात की दलील है कि बच्चों के लिए इसकी गुंजाइश है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, दोनों खिलौने खेल सकते हैं। वो खिलौने भी जिसमें इंसान की कॉपी हो, उसको बच्चे और लड़का लड़की दोनों खेल सकते हैं। और जब इस चीज़ की गुंजाइश निकल गई कि खिलौने जिनमें तसावीर होती हैं वो लड़का लड़की खेल सकते हैं, तो आज जो इसकी बदली हुई शक्ल है cartoon जो बच्चे ने पूछा है, तो इसे लड़का लड़की दोनों देख सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन याद रहे कि ये सिर्फ बच्चों की हद तक बात हो रही है, बड़ों के लिए गुंजाइश नहीं है। बड़े कोई ऐसा तसावीर से, गुड़ियों से, खिलौनों से खेले, उनके लिए इसकी गुंजाइश नहीं है। इसलिए बड़ों के लिए cartoon की भी गुंजाइश नहीं। यहाँ बात सिर्फ बच्चों की हद तक हो रही है, इसलिए यह मामला वाज़ेह किया गया है एक छोटे से बच्चे के सवाल पर। उम्मीद है कि बच्चे के सामने इस सवाल का जवाब वाज़ेह हो गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।